Hello friends, welcome to electrical IQ. Friends, आज मैं आप लोग को ऐसा एक गवर्नमेंट साइट के बारे में बताऊंगा जहां से आप लोग को फ्री में internship मिलेगा। ये जो साइट के बारे में बताऊंगा ये ministry of housing and urban affair, ministry of human resource development की तरफ से प्रोवाइड किया जा रहा है। ये एक internship प्रोग्राम चलाया जा रहा है गवर्नमेंट की तरफ से। और आपको कैसे यहाँ पे internship मिलेगा, कैसे आप यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हैं, इसका पूरा डिटेल्स मैं आपको यहाँ इस video में बताऊंगा। तो video पूरा देखना है और इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करना है और इस video को ज़रूर अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें और जिसको इस internship की ज़रूरत है उसको इस video से थोड़ा हेल्प मिलेगा। तो चलिए video शुरू करते हैं। तो पहले आपको गूगल में आके सर्च करना है TULIP TULIP या the urban learning internship program. और मैं इस साइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से भी इस साइट पे आ सकते हैं। तो साइट पे आने के बाद आपको पहले यहाँ पे रजिस्टर करना पड़ेगा। तो रजिस्टर करने के लिए रजिस्टर पे क्लिक कीजिए और आपको एक ऐसा एक इंटरफेस आ जाएगा। और आप देख सकते हैं स्टूडेंट के नीचे जो रजिस्टर लिखा है आपको वहाँ पे क्लिक करना है। रजिस्टर पे क्लिक करने के बाद आपके सामने स्टूडेंट रजिस्टर का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको ऐसे सिंपल डिटेल्स आपको फिल करना है, जैसे आपका यूनिवर्सिटी, कॉलेज, इंस्टीट्यूट का name, student ID, first name, middle name, last name, state, email ID, contact number, password और कंफर्म पासवर्ड देके आपको यहाँ पे नीचे I am not robot पे क्लिक करके रजिस्टर में क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो ऊपर में दो ऑप्शन दिया गया है आपको, वहाँ पे जैसे A I C T E affiliated organisation और non A I C T E affiliated organisation, आपको दोनों में से एक को क्लिक करना है। तो चलिए मैं क्लिक करके रजिस्टर कर लेता हूँ। जब आप रजिस्टर पे क्लिक करेंगे तो आपके जो आपने जो मेल आईडी दिया है उसी मेल आईडी में एक लिंक गया होगा, आपको उस मेल आईडी में जाना है। तो मैं अपने मेल आईडी पे आ गया हूँ। ओके, तो ऐसा एक मेल में ऐसा एक लिंक आएगा, देख सकते हैं A I C T E internship की तरफ से ये लिंक आया है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपको फिर से उसी साइट पे आपको ले जाएगा और यहाँ पे आपको लिखा है your account has been activated please login. तो आपको लॉगिन लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। तो फिर से स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे ईमेल आईडी और पासवर्ड दे के लॉगिन हो जाना है। तो चलिए मैं ईमेल आईडी पासवर्ड फिल करके लॉगिन हो, होता हूँ। जैसे आप लॉगिन हो जाएंगे तो स्क्रीन के बाएं तरफ आप देख सकते हैं कि आपका एक डैशबोर्ड ओपन हो गया है, जहाँ पे आपका प्रोफाइल, एप्लीकेशन मैनेजमेंट ऐसे बहुत सारे ऑप्शन दिया गया है। और ऐसा एक आपका फॉर्म ओपन हो गया जहाँ पे आपका पर्सनल डिटेल्स, उसके बाद ट्रेनिंग एंड प्लेसमेंट ऑफिसर का एक फॉर्म है, ये फिल करके सेव करना है। उसके बाद स्किल लैंग्वेज एंड सर्टिफिकेशन, इसका भी एक फॉर्म आपको फिल करना है, बहुत सारे स्किल लैंग्वेज नोन ऐसे। इसके बाद रेफरेंस लेटर का भी एक फॉर्म आपका ओपन हो गया जो आपको शायद कॉलेज से लेना है। उसके बाद अपलोड डॉक्यूमेंट के ऊपर आपको कुछ रिज्यूमे, कवरिंग लेटर, ऐसे आपका कुछ सर्टी मार्कशीट आपको यहाँ पे अपलोड करना है। उसके बाद एरिया ऑफ इंटरेस्ट आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद लिंक आप यहाँ पे आप अपना लिंक इन का भी लिंक यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे सारे कुछ अपलोड करना है। तो आप जैसे ये सब अपलोड करेंगे तो आपके मेल में इस internship रिलेटेड अगर कुछ गवर्नमेंट internship या प्राइवेट internship अवेलेबल है तो आपके पास ये मिल जाएगा। तो I think आपको uh, ये video अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स, video अच्छा लगा है तो ज़रूर इस video को एक लाइक करें और अगर आपको कुछ प्रॉब्लम है, कुछ क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, मैं कोशिश करूँगा उसका रिप्लाई देने के लिए। Thank you.